प्राचीन समय की बात है। माधोपुर गांव में सदाशिव नाम का एक गरीब ब्राह्मण रहता था। सदाशिव भगवान गणेश का बहुत बड़ा भक्त था। वो रोजाना सच्चे मन से भगवान गणेश की पूजा अर्चना किया करता था। लोगों का मानना था कि सदाशिव पर भगवान गणेश की बहुत कृपा है, क्योंकि सदाशिव जिसे भी आशीर्वाद देता था उसकी मनोकामना पूरी हो जाती थी। पर लोग आशीर्वाद लेकर चले तो जाते थे, उनकी मनोकामना पूरी भी हो जाती थी, पर कोई भी सदाशिव को बदले में मदद नहीं देता था। सबको बस अपने काम पूरे करने होते थे। सब ये भी जानते थे कि सदाशिव गरीब है, अगर सदाशिव की मदद करेंगे तो उसे सहायता मिलेगी, पर इस बारे में कोई नहीं सोचता था।
ब्राह्मण महाराज, आपने मुझे आशीर्वाद दिया था कि इस वर्ष मेरी बेटी का विवाह हो जाएगा और आपके दिए गए आशीर्वाद से मेरी पुत्री नैना का विवाह बहुत ही अच्छे घर में संपन्न हो गया। मैं तो बस इतना जानता हूं, ये सब आपके आशीर्वाद से हुआ है। आशीर्वाद देने वाले तो स्वयं भगवान गणेश जी हैं, उन्हें धन्यवाद कहो। उनके आशीर्वाद से ही तुम्हारे काम पूरे हुए हैं। अ, हाँ, ये तो है। अ, आपके ऊपर गणेश जी की बहुत कृपा है, तभी तो आपका आशीर्वाद फलदायी है। अ, अच्छा चलता हूं। जय गणपति बप्पा।
किसान चुपचाप वहां से चला जाता है। सदाशिव की पत्नी शोभा उसे इस बात के लिए बहुत टोकती थी। बस देखा ना, चले गए बिना कुछ दिए। तुम भी ना, अरे तुम्हें कहना तो चाहिए था कि तुम्हारा इतना समय ले लिया, तुमसे पूजा पाठ करवा ली, बीच में भी तुम्हें जमीन की पूजन के लिए बुलाया, पर एक फूटी कौड़ी भी देने को तैयार नहीं होता। मुफ्त में पूजा पाठ के लिए सब तैयार रहते हैं। अरे ऐसे कैसे हमारे घर का गुजारा चलेगा? अगर तुम सीधेपन में ऐसे ही लोगों का भला करते गए, हम तो गरीबी में ही जी रहे हैं। आपके गणपति जी आपकी मदद कब करेंगे? रोजाना इतने पूजा पाठ करते हो, गणेश जी को भी तो सोचना चाहिए कि उनका भक्त कितनी गरीबी में रहता है। देखो जी, तुम काम की तलाश में आज ही किसी बड़े नगर में जाओगे, वरना मैं मायके चली जाऊंगी।
हाँ हाँ, चिंता मत करो, चला जाऊंगा। दो रोटी बांध दो, मैं आज ही किसी नगर में काम की तलाश में जाता हूं, वरना जब तक मैं घर पर रहूंगा तुम मुझे ताने देती ही रहोगी।
पत्नी की बातें सुनकर सदाशिव थोड़ा दुखी हो गया और वह दूसरे नगर में काम की तलाश में निकल गया। चलते चलते सदाशिव सुंदर नगर में पहुंचा। सदाशिव ने वहां कुछ दुकानों पर जाकर काम पूछा।
अरे भैया, यहाँ कोई काम मिलेगा? कहीं किसी मंदिर में या पूजा स्थल पर पूजा का कोई काम हो?
भैया, इस नगर में कोई भी पूजा पाठ नहीं करता, क्योंकि यहाँ के राजा वीर सिंह जो हैं वो भगवान पर विश्वास नहीं रखते बता रहे।
क्या कहा? यहाँ मंदिरों में पूजा पाठ नहीं होता? पर क्यों?
ऐसी बात नहीं है, पहले यहाँ पूजा पाठ होता था, पर राजा वीर सिंह के घर संतान नहीं हुई तो वो इस बात का दोष भगवान को देने लगे। रानी पद्मावती ने कई बार पूजा पाठ और व्रत किया, लेकिन संतान न होने पर राजा को इन सब में विश्वास नहीं रहा। वो हमेशा कहते कि ईश्वर और देवी देवता सिर्फ़ कहानियों में होते हैं।
ऐसी बात तो नहीं है। अगर हम सच्ची भक्ति करें, भगवान पर पूरा विश्वास रखें, तो वो हमारी मनोकामना अवश्य पूरी करते हैं। राजा जी को यह बात समझनी चाहिए। कभी-कभी ईश्वर हमारी परीक्षा भी लेते हैं, परंतु हमें ईश्वर से विश्वास नहीं हटाना चाहिए। बाकी जैसी उनकी इच्छा। चलो, मैं किसी और नगर में जाकर काम ढूंढता हूं।
सदाशिव दूसरे नगर में जाने लगा, तभी उसने सोचा,
यहां तो कोई काम नहीं मिलने वाला। पहले कुछ देर विश्राम करके फिर काम पर जाऊंगा। बहुत थक गया हूं, भूख भी लगी है, रोटी खा लेता हूं।
सदाशिव एक पेड़ के नीचे बैठकर थोड़ी देर विश्राम करने लगा और उसे भूख भी लगी थी, इसलिए वो रोटी खाने लगा। सदाशिव ने पहले गणेश जी का ध्यान किया और फिर रोटी का निवाला तोड़ा।
हे गणपति महाराज, पहला निवाला आपको भोग लगाता हूं। मुझ पर सदैव अपनी कृपा रखना। क्या तुम्हें पता नहीं है कि हमारे नगर में भगवान का नाम लेना मना है? यहाँ के राजा वीर सिंह जी को भगवान की पूजा करना और उनका नाम लेना पसंद नहीं। ऐसी कोई बात नहीं है। भगवान का नाम लेने से तो सारे कार्य पूर्ण हो जाते हैं। वो तो ऐसे काम भी पूरे कर देते हैं जो असंभव हैं। अच्छा, मतलब कि तुम्हारे भगवान गणेश सारे काम पूरे कर देते हैं, कुछ भी मांगो। हाँ बिल्कुल, कुछ भी मांगो, पर मांगने वाले में सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए। एक काम करो फिर तो, हम तुम्हें अपने राजा वीर सिंह के पास ही ले चलते हैं, क्योंकि तुम्हें अपने भगवान पर बहुत विश्वास है ना। अब ये सब बातें उन्हीं के सामने कहना।
सिपाही सदाशिव को पकड़कर राजा वीर सिंह के पास ले जाते हैं।
महाराज, इसका नाम सदाशिव है। ये कहता है कि भगवान गणेश से जो भी मांगो वो इच्छा पूरी कर देते हैं। ये भगवान गणेश का नाम ले रहा था, हमने इसे पकड़ लिया और नाम लेने से मना किया, पर यह नहीं माना, इसलिए हम इसे यहां ले आए। क्या यह सत्य है कि तुम्हारे भगवान गणेश सबकी इच्छा पूरी करते हैं? तो उनसे बोलो कि हमारे यहां संतान नहीं है, क्या वे हमें संतान सुख का आशीर्वाद दे सकते हैं? महाराज, यदि आप सच्चे मन से भगवान गणेश का नाम लेंगे और उनके प्रति श्रद्धा रखेंगे तो आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। मैं भगवान पर विश्वास नहीं करता। तुम मेरे लिए भगवान से मांगो, वो तुम्हारी प्रार्थना तो सुन लेते हैं ना। महाराज, भगवान पर विश्वास किए बिना आशीर्वाद कभी पूरा नहीं होता। भगवान गणेश को सच्चे मन से पुकारोगे तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी हो जाएगी। मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला। तुम जानबूझकर मुझे अपनी झूठी बातों में फंसा रहे हो ताकि मैं अपना सिर तुम्हारे भगवान के सामने झुका दूं। तुम अपने आप को भगवान गणेश के सच्चे भक्त कहते हो। एक बार अपने भगवान को बोलो कि वो यहां नगर में इसी क्षण बारिश करके दिखाएं।
तब मैं उनकी शक्ति को मानूँगा। महाराज, मैं कोई जादूगर नहीं हूँ, मैं तो केवल प्रार्थना कर सकता हूँ। क्यों? घबरा गए? क्योंकि मैं जानता हूँ, तुम्हारे कहने से तुम्हारे गणेश जी यहाँ बारिश नहीं कर सकते। तुम्हारी भक्ति झूठी है। तुम झूठ ही भगवान गणेश का नाम लेते हो और लोगों में झूठा प्रचार करते हो। मेरी मानो तो अब से तुम भी भगवान का नाम लेना छोड़ दो। नहीं महाराज, मेरी भक्ति झूठी नहीं है। मैं मृत्यु को प्राप्त हो जाऊँगा, परंतु आखिरी सांस तक मेरे मुख पर भगवान गणेश का ही नाम रहेगा। हे गणपति महाराज, यदि मेरी भक्ति सच्ची है तो आप इसी क्षण बारिश कर देंगे। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री गणेशाय नमः। महाराज, बाहर भीषण गर्मी और धूप है और मानसून भी नहीं है तो बारिश कहाँ से आएगी? मौसम बिल्कुल साफ़ है।
सदाशिव आँखें बंद करके हाथ जोड़कर भगवान गणेश की स्तुति करता है। अचानक आसमान में काले बादल छा जाते हैं, बिजली कड़कने लगती है, सब घबरा जाते हैं। कुछ ही देर बाद बहुत तेज मूसलाधार बारिश होने लगती है। सब नगरवासी खुशी से झूम उठते हैं कि उनको इतनी गर्मी में बारिश के आने से राहत मिल गई। राजा वीर सिंह भी भगवान गणेश की शक्ति को और सदाशिव की भक्ति को उस दिन पहचान जाता है।
हे ब्राह्मण देवता, आप धन्य हैं। आप भगवान गणेश के सच्चे भक्त हैं। आपकी भक्ति सच्ची है। अब से मैं भी भगवान गणेश की स्तुति करूँगा। इस नगर में अब भगवान गणेश सहित सभी देवी देवताओं की पूजा होगी। हे गणपति महाराज, मुझे क्षमा कर देना। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मैं आपकी शक्ति को पहचान नहीं पाया प्रभु, पर सदाशिव ने मेरी आँखें खोल दी, मुझे नास्तिक से आस्तिक बना दिया। हे गणेश भगवान, मेरी प्रार्थना सुनिए, मुझ पर कृपा कीजिए। मेरे घर भी बच्चे की किलकारी गूंजे, मैं बस यही प्रार्थना करता हूँ। महाराज, भगवान गणेश अपने भक्तों की पुकार ज़रूर सुनते हैं। देखना, वो आपकी इच्छा अवश्य पूरी करेंगे।
हे गणपति भगवान, हमारी प्रार्थना स्वीकार कीजिए। आज महाराज भी आपको सच्चे मन से याद कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद ब्राह्मण देवता, आपने हमारे जीवन में खुशियाँ ला दी।
महारानी, ये सब तो भगवान गणेश की कृपा है। उन्हीं के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में खुशियों के दिन आएँगे। महाराज, अब मुझे आज्ञा दीजिए, मुझे काम की तलाश में किसी और नगर में जाना है। नहीं नहीं ब्राह्मण देवता, अब आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। अब आप हमारे नगर में ही रहेंगे। मेरे महल के मंदिर की देखभाल अब से आप ही करेंगे। आप अपने परिवार को भी यहीं बुला लीजिए। अब मैं आपको कहीं नहीं जाने दूँगा।
राजा की बातें सुनकर सदाशिव बहुत खुश होता है और मन ही मन भगवान गणेश को धन्यवाद कहता है। सदाशिव की गणेश भक्ति जीत गई। राजा के महल में बने मंदिर में अब सदाशिव सेवा करने लगा। सदाशिव अपनी पत्नी और बच्चों को भी वहीं ले आया और भगवान गणेश के आशीर्वाद से उसके जीवन में भी खुशियाँ आ गई।
कुछ समय बाद रानी पद्मावती माँ बनी। राजा की खुशी का ठिकाना नहीं था। उस दिन से नगर में भगवान गणेश के साथ साथ अन्य सभी देवी देवताओं की भी पूजा होने लगी। एक समय की बात है, किसी गांव में एक सेठ सेठानी रहा करते थे। सेठ भगवान गणेश जी का बहुत बड़ा भक्त था और सदैव उनकी पूजा करता था। वो कभी भी कोई भी काम करने से पहले भगवान को याद करना कभी नहीं भूलता था। एक बार भगवान गणेश जी रूप बदलकर सेठ के खेतों से गुजर रहे थे।
बहुत भूख लगी है, कुछ खा लेता हूँ। हम्म, ये तो उसी सेठ का खेत है जो नियमित मेरी पूजा करता है। भूख बहुत जोरों की लगी है, गेहूं के कुछ दाने तोड़कर खा लेता हूँ।
गणेश जी ने सेठ के खेत से गेहूं के बारह दाने तोड़कर खा लिए। फिर उन्होंने सोचा,
मैंने ये कैसी भूल कर दी? मैंने सेठ से बिना पूछे ही उसके खेतों से गेहूं के दाने खा लिए। ये तो चोरी हुई और इस बात का दंड मुझे स्वयं भोगना होगा।
गणेश जी ने एक साधारण लड़के का रूप धारण कर लिया और फिर सेठ के पास पहुंचे।
नमस्ते सेठ जी, मेरा नाम गणेशा है। मुझे कोई काम मिलेगा? मैं बड़ी दूर से आया हूँ। यदि आप मुझे कोई काम दे दोगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। गणेशा, मैं तुझे काम तो दे देता, पर आजकल मेरे काम में भी बहुत घाटा चल रहा है। मैं तुझे तनख्वाह नहीं दे पाऊंगा। हाँ, मेरे पास तुझे दो वक्त की रोटी और रहने की जगह मिल जाएगी। ठीक है सेठ जी, मैं सारा काम कर लूंगा, आप चिंता मत करो।
धीरे धीरे गणेश जी नौकर के रूप में सेठ के घर नौकरी करने लगे। वो घर और दुकान का सारा काम संभाल लेते थे, जिससे सेठ बहुत खुश था। एक दिन सेठानी जब शौच से निवृत्त होकर अपने हाथ राख से धो रही थी तो नौकर बने गणेश जी ने सेठानी को टोका।
सेठानी जी, जब तक हम अपने हाथों को मिट्टी से नहीं धो लेते तब तक वो स्वच्छ नहीं होते, इसलिए आप अपने हाथों को राख की जगह मिट्टी से धोया करिए।
तू एक नौकर होकर मुझे समझाएगा? तेरी हिम्मत कैसे हुई? मैं अभी तेरी शिकायत सेठ जी से करती हूँ। सुनो जी, मैं जब शौच से निपट कर आई और अपने हाथ राख से धोने लगी तो गणेशा ने मुझसे कहा कि मैं अपने हाथों को मिट्टी से धोया करूं। क्या ये बात सही है?
गणेशा, बात तो तू सही कह रहा है। जब तक मिट्टी से हाथ नहीं धो लेते तब तक हाथ स्वच्छ नहीं होते। ये गणेशा तो बहुत समझदारी की बातें करता है, हमारा भला सोचता है।
सुनो जी, कल मुझे गंगा स्नान के लिए जाना है, तुम चलोगे साथ?
कल्याणी, तुम एक काम करो, कल गणेशा के साथ ही चली जाना, मुझे दुकान पर काम है। आप चिंता मत करो, मैं सेठानी जी का पूरा ध्यान रखूंगा और अच्छे से गंगा स्नान करवाऊंगा।
अगले दिन सेठानी गणेशा के साथ गंगा घाट पहुंचती है। सेठानी गंगा के किनारे पर ही बैठकर स्नान कर रही थी।
गणेश जी वहां गए और सेठानी जी को बीच गंगा में ले जाकर डुबकी लगाकर वापस किनारे पर ले आए। इस पर सेठानी जी बहुत गुस्सा हुई। उन्होंने गणेशा से कहा, गणेशा, ये तुमने क्या किया? मैं किनारे पर बैठकर ही स्नान करना चाहती थी, मुझे डुबकी नहीं लगानी थी।
सेठानी जी, जब तक गंगा स्नान में गंगा जी में डुबकी ना लगाई जाए, तब तक मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। गंगा स्नान तो डुबकी लगाकर ही पूर्ण होता है।
मुझे ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। सेठानी घर जाकर ये बात सेठ को बताती है।
गणेशा, तुमने ऐसा क्यों किया? सेठ जी, आप ही बताइए, जब तक हम गंगा में डुबकी नहीं लगा लेते, तब तक स्नान पूर्ण नहीं होता। मैं सही कह रहा हूं ना? अब किनारे पर बैठकर स्नान करने का क्या फ़ायदा? ये गणेशा तो बड़ी बुद्धिमानी की बातें करता है। हमारे बारे में कितना अच्छा सोचता है।
गणेशा इसी तरह सेठ के सारे काम करने लगा था। गणेशा के आ जाने से अब सेठ जी का व्यापार भी अच्छा हो चला था। एक दिन सेठ ने घर में एक पूजा का आयोजन किया और सेठानी जी को बुलाने के लिए गणेशा से कहा,
गणेशा, जाओ जाकर सेठानी को बुला लाओ, पूजा का समय हो रहा है। हमें मंदिर निकलना है। ठीक है सेठ जी, मैं अभी सेठानी जी को बुलाकर लाता हूँ।
गणेशा सेठानी को बुलाने चला जाता है।
अरे सेठानी जी, आपने ये काली साड़ी क्यों पहनी हुई है? आप पूजा में काली साड़ी ना पहनकर लाल रंग की साड़ी पहन लो। पूजा में लाल रंग शुभ माना जाता है।
मैं काली साड़ी ही पहनूंगी, अब मैं कपड़े बदल चुकी हूं, मैं दोबारा तैयार नहीं होंगी। और तुम मुझे इस तरह से उपदेश देने वाले होते कौन हो? मैं अभी सेठ जी से जाकर तुम्हारी शिकायत करती हूँ। सेठानी सेठ के पास जाती है और सारी बात बताती है।
ये बातें हमें याद नहीं रहती। गणेशा ठीक ही कह रहा है। पूजा कार्य में लाल रंग सचमुच शुभ माना जाता है। एक काम करो, तुम लाल रंग की ही साड़ी पहनाओ। ये गणेशा तो हर वक्त हमारी अच्छाई के बारे में ही सोचता है, वरना कौन आजकल किसी की भलाई सोचेगा।
ऐसे ही दिन बीत रहे थे। एक दिन सेठ ने घर में गणेश पूजन का आयोजन किया हुआ था। गणेशा मूर्ति के स्थान पर बैठ जाता है। ये देखकर सेठ को गुस्सा आ जाता है।
गणेशा, ये कहाँ की समझदारी है? मैं तो समझता था तुम बहुत समझदार हो बड़ी बड़ी ज्ञान की बातें करते हो और खुद ही अज्ञानी बनकर उस स्थान पर बैठ गए हो जहाँ गणेश जी की मूर्ति का स्थान है। अच्छा, फिर तो मैं बिल्कुल सही स्थान पर बैठा हूँ।
देखते ही देखते गणेशा भगवान गणेश के रूप में आ जाते हैं।
प्रभु, आप आप स्वयं एक नौकर के रूप में हमसे हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई प्रभु। हम आपको पहचान नहीं पाए। हमें क्षमा कर दो भगवान।
हे प्रभु, मैंने ना जाने आपको नौकर समझकर कितना कुछ कह दिया। मुझे क्षमा कर दो प्रभु।
तुम दोनों व्यर्थ ही परेशान हो रहे हो। मैं तो स्वयं तुम्हारे घर में नौकर बनकर आया था। मैंने तुम्हारे खेत से गेहूँ के बारह दाने चुराकर खा लिए थे। इसीलिए मैं उसका ऋण चुकाने तुम्हारे घर नौकर बनकर आया था। मेरा आशीर्वाद सदैव तुम पर बना रहेगा। तुम्हारे घर में धन वैभव समृद्धि की कभी भी कमी नहीं होगी।
इतना कहकर भगवान गणेश अंतर्ध्यान हो जाते हैं। उस दिन के बाद से सेठ सेठानी के घर में खुशियों के भंडार भरे रहते हैं।